नमस्कार, स्वागत है आपका Sgr Education में। बात करेंगे एक इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में, वो है engels law. ये Commerce एंड economics के अंदर एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है और आज ही आपकी एक नई सीरीज़ शुरू हो रही है, ब्लैक बॉक्स सीरीज़। 10 बजे इसकी पहली क्लास है Unacademy पे, पेपर वन के लिए होगी ये सीरीज़। इसका नाम ब्लैक बॉक्स क्यों है आपको क्लास में आगे पता लग जाएगा। आपको लिंक डिस्क्रिप्शन और पहले कमेंट में दिख जाएगा, along with the free Telegram group जिसमें क्विजेज होते हैं वो लगाया करिए, और Commerce का भी स्पेसिफिक जो ग्रुप है टेलीग्राम का उसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। Unacademy ऐप पे ये क्लास होगी, NaveenSakh live कोड के साथ आप अगर कोड मांगे तो अनलॉक कर सकते हैं इस क्लास को। 15 जुलाई से पहले आप अगर Unacademy का Subscription लेते हैं तो आपको कम प्राइजेज में Subscription मिल जाएगा और साथ ही साथ सिक्स मंथ पे टू मंथ्स एक्स्ट्रा और बारह महीने पे दो मंथ एक्स्ट्रा जो है Subscription आपको इस कोड के साथ मिल सकता है। देखिए engels law क्या है। engels law एक इकोनॉमिक थ्योरी है जो कि अट्ठारह सौ सत्तावन में अर्नेस्ट एंगल ने दी थी, एक जो कि एक जर्मन स्टैटिस्टिशियन थे। उन्होंने ये कहा था कि परसेंटेज ऑफ इनकम जो अलॉट की जाती है खाने की परचेज़ के लिए, फूड परचेजेस, ग्रॉसरी परचेजेस के लिए, वो घटती है जैसे जैसे हमारी इनकम बढ़ती है। तो जैसे जैसे एक हाउस होल्ड इनकम इंक्रीज होगी, जो उसका परसेंटेज ऑफ इनकम है जो वो स्पेंड करता था फूड पे, वो डिक्रीज होता चला जाता है, वाइल जो प्रपोर्शन स्पेंड करता है वो लग्जरी गुड्स पे, वो बढ़ता चला जाता है। तो अर्नेस्ट का लॉ ये नाइनटीन सेंचुरी में आया था इस ऑब्जर्वेशन के बेस पे कि हाउस होल्ड इनकम जो है वो इंक्रीज होगी जैसे जैसे percentage of that income spent on the food declines on relative basis. तो अगर इनकम बढ़ेगी तो ग्रॉसरी और जो फूड आइटम्स होती हैं उन पे हमारा जो खर्चा है वो घटता है, और अगर इनकम कम होती है तो proportion, larger proportion of income हमारा इस्तेमाल होता है कंजम्पशन के लिए फूड आइटम्स की। ये इसलिए होता है क्योंकि जो amount and quality of the food होता है जो फैमिली कंज्यूम करती है इन अ वीक और in a month, fairly limited in price and quantity, और एक जो फूड कंजम्पशन जैसे जैसे आपका कम होगा तो लग्जरी कंजम्पशन आपका जो है वो बढ़ता जाता है और सेविंग्स जो है वो भी आपकी इंक्रीज होती हैं। अब engels law को थोड़ा और अच्छे समझते हैं कि देखिए उन्नीसवीं उन्नीसवीं शताब्दी में ये लॉ दिया गया। एंगल ने कहा कि जितनी ज़्यादा पुअर होगी एक फैमिली उतना ही ज़्यादा प्रपोर्शन ऑफ टोटल एक्सपेंडिचर जो है वो उनका फूड पे जो है वो निर्भर होगा। अब ये क्या है कि एक्सटेंड करता है to whole countries by arguing कि जितना ज़्यादा रिचर होती है एक कंट्री उतना ही उसका फूड शेयर जो है वो कम होता है, और ये लॉ यहाँ पर जो है वो एकदम फिट बैठता है। एंगल्स के लॉ की सिमिलैरिटी ये स्टेट करती है कि लोअर इनकम हाउस होल्ड जो हैं वो ज़्यादा प्रपोर्शन अपनी इनकम का जो है वो स्पेंड करते हैं आपके फूड के ऊपर और जो मिडिल और हायर इनकम हाउस होल्ड है उसके मुकाबले, क्योंकि जैसे जैसे फूड की कॉस्ट इंक्रीज होती है both for food at home जैसे कि ग्रोसरीज हैं या फूड अवे फ्रॉम होम जैसे कि रेस्टोरेंट्स हैं, जो परसेंटेज स्पेंड होता है आपका लोअर इनकम हाउस होल्ड के द्वारा वो इंक्रीज हो जाता है। और relationship and importance household income की फूड के साथ कंजम्पशन के लिए इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि इकोनॉमिक प्रिंसिपल को ध्यान में देखा जाए तो आज भी ये लॉ जो है वो कहीं ना कहीं आपका पर्टेन करता है, क्योंकि particularly with the population health and improving the quality of health एक प्रोमिनेंट रैलिंग पॉइंट रहता है हर डेवलप्ड मार्केट के लिए। तो एंगल्स का जो ये सेमिनल वर्क है, इसे कहा जाता है कि ये अपने टाइम से भी आगे था, क्योंकि उन्होंने आज की भी बहुत सारी सिचुएशंस इस पर फिट बैठती हैं और उन्होंने उस टाइम पहचान ली थी। हाउएवर जो intuitive and deep empirical nature है engels law का, ये मदद करता है इंटेलेक्चुअल्स को कि वो जो है स्टडी कर पाएँ इनकम और फूड कंजम्पशन के जो पैटर्न है उनको, क्योंकि अगर देखा जाए तो फूड एक्सपेंडिचर जो है वो larger part of the poor's budget कहीं ना कहीं लेके जाता ही है। हम सबको पता है कि एक ज़्यादा प्रपोर्शन ऑफ इनकम जो है एक पुअर व्यक्ति जो है स्पेंड करता है फूड आइटम्स के मुकाबले किसी हायर इनकम ग्रुप के। तो ये इंप्लाई करता है कि जो गरीब व्यक्ति है वो लेस डाइवर्सिफाइड होता है अपने फूड कंजम्पशन में, तो उसकी कंजम्पशन जो है वो एक दो आइटम्स पर ही बहुत ज़्यादा जो है वो सीमित होती है। और relatively within the food budget cheaper more starchy food जैसे कि राइस, पोटैटो या ब्रेड, इन सब पे वो ज़्यादा पैसा खर्चता है और वो प्रीडोमिनेंट करते हैं पुअर लोगों के लिए जो है वो ये फूड, एंड लीडिंग टू कि न्यूट्रिशन कम होता है और डाइवर्सिफाइड डाइट जो है वो कहीं ना कहीं नहीं होती है। जैसे एक एग्जाम्पल लीजिए कि पच्चीस परसेंट एक, एक फैमिली जो है वो अपना इनकम स्पेंड कर देती है फूड के ऊपर जब वो पचास हज़ार डॉलर के जो है वो इनकम लेवल पे होती है, और बारह पाँच सौ जो है वो उसका हिस्सा हो जाता है एक फूड आइटम्स के ऊपर। जबकि इनकम अगर बढ़ती है, मान लीजिए कि एक लाख डॉलर हो जाती है, तो आपको भी पता है कि वो पच्चीस हज़ार तो नहीं स्पेंड करेंगे फूड पे। तो जैसे जैसे इनकम बढ़ेगी फूड आइटम्स पे कम, लग्जरी पे ज़्यादा हो जाएगा और एक पुअर व्यक्ति जो होगा उसका लार्जर प्रोपोर्शन हमेशा फूड पे होगा। ये था engels law. I hope कि आपको पसंद आया होगा video, and please do share it अपने दोस्तों के साथ जो भी economics एंड Commerce के सब्जेक्ट से हैं। And thank you so much. आप अपना ख्याल रखिए एंड सब्सक्राइब करिए चैनल को, एंड ऑल्सो जो प्लेलिस्ट आपकी बनी हुई है लॉजिकल रीजनिंग के कोर्स की या इंडियन लॉजिक के कोर्स की, उनको पूरा कर लीजिए, क्योंकि nta net exam के हिसाब से वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है।